नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप पच्चीस प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में मिला दो नए स्वर्ण भंडार, कोडरमा में लिथियम। Jharkhand में सोने के दो नए भंडार की जानकारी मिली है। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने राज्य सरकार को Ranchi जिले के तमाड़ ब्लॉक स्थित इन दोनों गोल्ड रिजर्व की नीलामी की प्रक्रिया शुरू करने से संबंधित रिपोर्ट सौंप दी है। जे सी आई के महानिदेशक जनार्दन प्रसाद ने शनिवार को यह जानकारी देते हुए बताया है कि Ranchi जिले के तमाड़ ब्लॉक में बबाई कुंडी और सिदौरी घनश्यामपुर में दो ऐसे नए सोने के भंडार मिले हैं। बबाई कुंडी में जीरो पॉइंट पाँच एक जीरो टन और सिंदौरी में जीरो पॉइंट सात छः सात टन सोना होने का अनुमान विभाग के सर्वे में लगाया गया। उन्होंने बताया है कि ऊर्जा जरूरतों के लिए क्रिटिकल मिनरल्स के महत्व को देखते हुए किए गए शोध में कोडरमा में लिथियम होने की प्रारंभिक प्रमाण मिले हैं। कोडरमा के माइका बेल्ट में लिथियम की खोज के लिए आगे के चरण की तैयारी की जा रही है। उत्तराखंड टनल हादसा में फंसे मजदूरों के परिवारों से मिले सांसद। उत्तराखंड में फंसे मजदूरों को बचाने के लिए राज्य सरकार के द्वारा प्रयास किया जा रहा है, लेकिन अभी तक मजदूरों को सुरक्षित नहीं निकाला जा सका है। टनल में फंसे मजदूरों के परिजन परेशान हैं और उनके घरों में परिवार वालों का रो रो कर बुरा हाल है। बता दें, परिवार वालों की परेशानी को देखते हुए भाजपा के वरिष्ठ नेता व राज्यसभा सांसद आदित्य साहू टनल में फंसे मजदूर के पैतृक गांव गए, जहां उन्होंने परिवार वालों का हाल जाना। ओरमांझी प्रखंड के खीराबेड़ा गांव पहुंचने के बाद मजदूर चाकू बेंदिया की पत्नी रंजू देवी और उनके लड़के अनिल बेंदिया से मुलाकात की। आदित्य साहू ने पीड़ित मजदूर के परिवार से मिलने के बाद सरकार की कार्यशैली पर सवाल भी उठाया है। छठ महापर्व पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम, एस एस पी खुद कर रहे मॉनिटरिंग। महापर्व छठ के मद्देनजर Ranchi पुलिस और जिला प्रशासन की ओर से सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। छठ घाटों पर सुरक्षा, एन डी आर एफ की तैनाती के साथ साथ छठ घाट जाने आने वाले लोगों के घरों की सुरक्षा के लिए मोबाइल पेट्रोलिंग की भी व्यवस्था की गई है। Ranchi के सीनियर एस पी चंदन कुमार सिन्हा ने छठ महापर्व को लेकर की गई सुरक्षा व्यवस्था के बारे में बताया। बता दें, Ranchi के सीनियर एस पी चंदन सिन्हा ने बताया है कि राजधानी में दो तरह का क्षेत्र है, एक शहरी क्षेत्र जो सिटी एरिया का है और दूसरा ग्रामीण क्षेत्र है। ग्रामीण क्षेत्र में भी बहुत सारे घाट हैं और शहर में भी करीब सौ छठ घाट हैं। घाटों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है, श्रद्धालुओं की संख्या भी काफ़ी ज़्यादा है। ऐसे में पुलिस को सबसे ज़्यादा क्राउड मैनेजमेंट पर ध्यान रखना है।
गोड्डा में बालू माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई तेज। गोड्डा में आपराधिक तत्व व बालू माफिया के बढ़ते हौसले को कुचलने के लिए जिला पुलिस ने कार्रवाई तेज कर दी है। शुक्रवार को देवढाड़ पुलिस वाहन पर पथराव कर अवैध बालू लदे ट्रैक्टर को भाग ले जाने मामले में पुलिस ने कार्रवाई तेज कर दी है। इस घटना में थानेदार व पुलिसकर्मी के साथ हाथापाई भी की गई थी, जिसमें सिपाही व चालक जख्मी हो गए थे। वहीं सरकारी वाहन को भी क्षतिग्रस्त कर दिया गया था। मामले में पुलिस ने कार्रवाई करते हुए ट्रैक्टर मालिक उमाकांत मंडल, परगोड़ीडीह के छत्तीस मंडल, सोहिल मंडल, रविकांत मंडल सहित पंद्रह अज्ञात पर सरकारी कार्य में बाधा पहुंचाने, वाहन पर पथराव कर जख्मी करने व अवैध बालू खनन व परिवहन करने को लेकर प्राथमिकी दर्ज की है। पूर्वी सिंहभूम में हाथियों ने युवक को मार डाला। पूर्वी सिंहभूम जिला के चाकुलिया वन क्षेत्र अंतर्गत सुनसुनिया ग्राम निवासी छब्बीस वर्षीय युवक संतोष मुंडा को शनिवार की शाम जंगली हाथी ने कुचलकर मार डाला। मृतक संतोष चतरा डोबा जंगल की तरफ शौच करने गया हुआ था। उसी दौरान हाथियों के झुंड से उसका सामना हो गया। जानकारी के मुताबिक एक हाथी ने उसे अपनी चपेट में ले लिया और सूंड में लपेट कर जमीन पर पटक दिया और उसके बाद पैरों से कुचल कर मार डाला। घटना की जानकारी मिलने पर वन विभाग की टीम मौके पर पहुंची। वह खून से लथपथ पड़े संतोष मुंडा को उठाकर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र ले गया, जहां चिकित्सकों ने देखते ही उसे मृत घोषित कर दिया। नशा तस्करों के खिलाफ एक्शन की तैयारी में पुलिस। सरायकेला खरसावां में नशे के कारोबार पर लगाम लगाने के लिए एस पी विमल कुमार ने मुहिम छेड़ दी है। जिले में इस कारोबार से जुड़े लोग जल्द ही सलाखों के पीछे नजर आएंगे। इसकी पहचान शुरू कर दी गई है। एस पी विमल कुमार ने बताया है कि नशे के कारोबार से कारोबारियों ने खुद को किनारा नहीं किया तो नशे के कारोबार से अर्जित की हुई संपत्ति को भी पुलिस जब्त कर लेगी। इसके साथ सलाखों के पीछे जाना होगा। उन्होंने बताया है कि इस कारोबार से जुड़े लोगों की जब गिरफ्तारी होगी और कोर्ट में चार्जशीट दाखिल की जाएगी तो उसके बाद से ही अर्जित संपत्ति की पड़ताल शुरू की जाएगी, जिसके बाद जब्त करने की कार्रवाई पुलिस द्वारा की जाएगी। छठ घाट पर लगाई गई बड़ी एल ई डी स्क्रीन। विश्व कप फाइनल को लेकर धनबाद में क्रिकेट के दीवानों का उत्साह और जुनून चरम पर है। जगह जगह लोग भारत की जीत के लिए दुआएं कर रहे हैं। एक ओर लोग छठ का व्रत कर रहे हैं तो वहीं दूसरी ओर लोग भारत की जीत के लिए भी दुआ कर रहे हैं। लोग छठ पूजा के साथ क्रिकेट फाइनल मैच देखने की भी तैयारी में लगे हुए हैं। बात माइंडा टाण छठ तालाब की करते हैं। वहां पर विश्व कप फाइनल का मैच देखने के लिए छठ पूजा समिति की ओर से एल ई डी स्क्रीन तालाब के बीचों बीच मंदिर के पास लगाई गई है। इसमें सैकड़ों क्रिकेट प्रेमी मैच देखने के लिए मौजूद होंगे और तालाब के किनारे बैठकर मैच देखेंगे। इसके अलावा लोगों ने अपने अपने घरों में मैच देखने के लिए भी टी वी दुरुस्त कर लिए हैं।
भारतीय टीम की जीत के लिए साहेबगंज में हवन पूजन। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच रविवार को विश्व कप क्रिकेट का फाइनल मैच खेला जाना है। इसके लिए देशवासियों के साथ साथ विश्व भर में भारतीय टीम के फैंस भारत की जीत के लिए लगातार दुआ कर रहे हैं। साहेबगंज में भी भारतीय टीम के फैंस ने मुक्तेश्वर धाम गंगा घाट के तट पर हवन पूजन कर देश की जीत के लिए मां गंगा से दुआएं मांगी। कार्यक्रम के दौरान वहां मौजूद लोगों में उत्साहित दिखे। सभी ने एक स्वर में ऑल the best India का नारा देते हुए कहा है कि हमारी शुभकामनाएं भारतीय टीम के साथ है। कार्यक्रम की अगुवाई कर रहे Jharkhand क्रिकेट एसोसिएशन के सदस्य चंद्रेश्वर प्रसाद सिन्हा उर्फ बोधी सिन्हा ने कहा है कि वर्ल्ड कप क्रिकेट के फाइनल मैच में देश की जीत सुनिश्चित हो, इसके लिए एक हवन कार्यक्रम का आयोजन किया गया और जीत के लिए भगवान से प्रार्थना की गई है। गिरिडीह में मनरेगा में बड़ा गड़बड़। गिरिडीह प्रखंड की सिकदारडीह पंचायत निवासी एक महिला ने उपायुक्त को पत्र लिखकर मनरेगा योजनाओं में गड़बड़ी की शिकायत की है। मामले में उपायुक्त नमल प्रियेश लकड़ा ने प्रखंड विकास पदाधिकारी और प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी को मामले में जांच के आदेश दिए हैं और एक सप्ताह के अंदर संबंधित रिपोर्ट मांगी है। मामले में सिकदारडीह पंचायत निवासी आशा देवी ने कहा है कि मनरेगा योजना के तहत उसे पशु शेड निर्माण की स्वीकृति मिली है। करीब डेढ़ लाख रुपए की लागत से योजना को पूरा किया जाना है। इसमें निर्माण सामग्री के मद में एक लाख बारह हजार रुपये खर्च करने का प्रावधान है, लेकिन मुखिया जमीला खातून एवं वेंडर द्वारा मात्र तीस हजार रुपये ही दिए जा रहे हैं। चार साइबर अपराधी गिरफ्तार। Jharkhand की गिरिडीह पुलिस ने अश्लील वीडियो रिकॉर्डिंग कर लोगों को चूना लगाने वाले चार शातिर साइबर अपराधियों को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। गिरिडीह एस पी दीपक कुमार शर्मा के निर्देश पर साइबर डी एस पी संदीप सुमन समदर्शी के नेतृत्व में गठित टीम ने बगोदर थाना क्षेत्र के अटकाडीह ऊपर बागी में छापेमारी कर चार साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार साइबर अपराधियों में दो सगे भाई दीपू प्रसाद और पप्पू प्रसाद के अलावा दो अन्य सगे भाई सतीश कुमार और अतीश कुमार शामिल हैं। भाकपा माओवादी की साजिश नाकाम, पाँच पाँच किलो के तीन I D बरामद। Jharkhand के कोल्हान सुरक्षित वन क्षेत्र के टोटो व गोइलकेरा में प्रतिबंधित नक्सली संगठन भाकपा माओवादी के खिलाफ चल रहे जिला पुलिस व सुरक्षा बलों के संयुक्त अभियान के क्रम में शनिवार को मुफसिल एवं टोटो थाना क्षेत्र के चिड़ियाबेड़ा एवं पाटा तोरब के समीप नक्सलियों द्वारा सुरक्षा बलों को निशाना बनाने के लिए बिछाए गए पाँच पाँच किलो के तीन I D बम बरामद किए गए। बरामद I D बम में सुरक्षा के दृष्टिकोण से बम निरोधक दस्ता की सहायता से मौके पर ही नष्ट कर दिया गया। पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर ने इसकी जानकारी दी है।
मुरी रेल रोको आंदोलन के छह कुर्मी को मिली बेल। मुरी रेल टेक्का आंदोलन की अगुवाई करने वाले छह कुर्मी आंदोलनकारियों को शनिवार को Ranchi की रेलवे अदालत से जमानत मिल गई है। बीस सितंबर दो हज़ार तेईस को टोटेमिक कुर्मी कुर्मी विकास मोर्चा के बैनर तले कुर्मी कुर्मी महतो समाज को अनुसूचित जनजाति की सूची में सूचीबद्ध करने की मांग को लेकर बारह घंटे तक रेल रोको आंदोलन चलाया गया था। इसकी अगुवाई समाज के अगुआ शीतल ओहदार, हरमोहन महतो, दनीश सिंह महतो, सखी चंद्र महतो, सपन कुमार महतो, सोनालाल महतो आदि कर रहे थे। इस आंदोलन में बड़ी संख्या में कुर्मी समाज के लोग भी शामिल हुए थे। मैट्रिक इंटर परीक्षा का सेंटर डिग्री कॉलेजों में नहीं होगा। राज्य के डिग्री कॉलेजों में दो हज़ार चौबीस में आयोजित होने वाली मैट्रिक और इंटरमीडिएट परीक्षा के लिए सेंटर नहीं होंगे। परीक्षा के लिए centre middle school, high school और प्लस टू स्कूलों में बनाए जाएंगे। इस संबंध में Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने सभी जिलों को निर्देश जारी कर दिए हैं। साथ ही जिलों से एक सप्ताह में परीक्षा केंद्र चयनित कर रिपोर्ट तलब की गई है। प्रखंड में एक मिडिल स्कूल, एक हाई स्कूल और एक प्लस टू स्कूल में परीक्षा केंद्र निर्धारित करने को कहा गया है। सभी जिलों को स्कूल वार रजिस्टर्ड परीक्षार्थियों की संख्या भी भेज दी गई है। इस आधार पर परीक्षा केंद्र का निर्धारण किया जाएगा। पलामू जेल से गैंगस्टर अमन साहू ने फोटो किया पोस्ट। जेल की व्यवस्था पर एक बार फिर सवाल खड़े हुए हैं। दरअसल पलामू सेंट्रल जेल में बंद गैंगस्टर अमन साहू ने सोशल मीडिया पर अपना फोटो पोस्ट किया है। इसमें उसने कहा है कि समाचार पत्रों में पलामू जेल में हो रही अनियमितता, भ्रष्टाचार और जेल अधीक्षक और उनके मातहतों की संलिप्तता के बारे में खबर छापने के बाद मुझे बढ़िया दिए जाने लगा है, लेकिन जेल में मेरे अलावा भी ग्यारह सौ और बंदी हैं, उनका क्या। अमन साहू ने सोशल मीडिया पर पोस्ट करते हुए कहा है कि नौ नवंबर को पलामू जेल के सारे टेलीफोन केंद्र के तकनीकी रूप से खराबी होने का बहाना बनाकर शाम तीन बजे तक बंद कर दिया गया था, ताकि बंदी अपने परिजनों और वकीलों से समाचार पत्र में छपी खबर के बारे में पूछताछ न कर सके। Ranchi में सोहराई जतरा। कांके रोड स्थित मिसिर गोंदा में शनिवार को एक दिवसीय सोहराई जतरा का आयोजन हुआ। बारह पड़हा के लोग जतरा में शामिल हुए। खोड़हा मंडली पारंपरिक वेशभूषा वाद्य यंत्र के साथ यात्रा में नाचते गाते यात्रा में प्रवेश किए। जतरा खुट्टा में सभी खोड़हा मंडली तीन बार परिक्रमा किए। मुख्य अतिथि मुख्य पाहन जगलाल पाहन डॉक्टर रविंद्रनाथ थे।